साथियों, खेल से जुड़ी स्कील हो, या फिर खिलाडियों को सर्वस्रेश बनाने के लिए दूसरी विधाएं हो, सरकार कदम कदम पर खिलाडियों के साथ खड़ी हैं। हमारी राष्ट्रिय सिख्षानिती में स्पोर्ट को एक विशय के रूप में पढ़ाया जाना प्रस्ता भी थैं। स्पोर्ट अब पाठ्रक्रम का हिस्सा होने जा रहा है। देश की पहली राष्ट्रिय खेल युनिवर्सिटी के निर्मान से इसमें और मदद मिलेगी। अब राज्यों में भी स्पोर्ट स्पेशलाइज हायर एजुकेशन के लिए प्रयास किये जा रहे हैं। इसमें उत्तरप्रदेश बहुत प्रसंशनिय काम कर रहा है। मेरट में मेजर ध्यांचन खेल विश्व विद्याले का उधारण हमारे सामने हैं। इसके अलावा आजदेश भर में एक हजार खेलों इंडिया सेंटर्स की भी सापना की जा रही है। करीब दो दर्जन नेशनल सेंटर्स अप एक्सेलेंसी भी खोले गए हैं। इन सेंटर्स पर प्रदशन को सुधार ने के लिए ट्रेनिंग और स्पॉर्ट साइंस स्पॉर्ट और उसके लिए भी सपोर्ट दिया जा रहा है। खेलो इंडिया ने भारत के पारंपारिक खेलो की प्रतिष्टा को भी पुनस्थापित किया है। गटका, मलखम, ठांगता, कलीरपट्टू और योगाशन जैसी विभिन्य विधाओं को प्रोचाइच करने के लिए भी हमारी सरकार स्कॉलर्शिप्ट दे रही हैं। साथ क्यों, खेलो इंडिया प्रोग्रेम से एक और उत्साहजनक प्रणाम हमारी बेटियों की भागिदारी को लेकर आया है। देश के अनेक शहरों में खेलो इंडिया विमेंस लिख का आयोजन चल रहा है। मुझे बताया गया है कि इसमें अभी तक अगअग अलग आयूवर्क की लगबग 23,000 महिला एथलेट्स हिस्सा ले चुकी हैं। खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेंस में भी बड़ी संख्या में महिला एथलेट्स की भागिदारी है। मैं इन खेलों में हिस्सा ले रही बेटियों को विशेश तोर पर अपने शुकामना है देता हूँ।